नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का Mint Talk India में। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा चार हिंदी की पाठ्य पुस्तक Rimjhim का पाठ नंबर छह, नाव बनाओ नाव बनाओ। ये कविता बारिश के मौसम पर आधारित है, जब हमें चारों तरफ पानी ही पानी नजर आता है और हमें कागज की नाव बनाकर जमे हुए पानी में तैराना बहुत अच्छा लगता है। इस कविता में एक छोटा सा बच्चा है जो अपने भैया से ये कहता है कि भैया आप बाजार में जाकर रंग बिरंगी कागज ले आइए, उस कागज से हम नाव बनाएंगे और बारिश के जमा हुआ पानी में तैराएंगे। लेकिन क्या भैया बाजार से कागज लाते हैं? चलिए जानते हैं और पढ़ते हैं कविता। नाव बनाओ नाव बनाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। बच्चा अपने भैया यानी कि अपने बड़े भाई से बोल रहा है कि भैया जल्दी से आ जाओ और मेरे लिए नाव बनाओ, पेपर बोट, कागज की नाव बनाओ। वह देखो पानी आया है, बारिश का मौसम है, आसमान में काले बादल छाए हैं, बारिश होने वाली है और बहुत सारा पानी आने वाला है। घिर घिर कर बादल छाया है, आसमान में काले काले बादल छाए हुए हैं। घिर घिर कर बादल छाना मतलब बादलों ने आसमान को अपने घेरे में ले लिया है। जैसे हम किसी भी चीज का ब्रैकेट लगाते हैं, वैसे ही आसमान को चारों तरफ से बादल ने जैसे ब्रैकेट की तरह घेर लिया है। छा गया है मतलब स्प्रेड हो गया है पूरे आसमान में। सात समुंदर भर लाया है। हमारी पुरानी कथाओं के अनुसार हमारे पृथ्वी में सात समुंदर हुआ करते हैं, टोटल सेवन ओशियंस। और वो कौन-कौन से हैं? जैसे आप इस फोटो में देख रहे हैं, आर्कटिक महासागर, अटलांटिक महासागर, प्रशांत महासागर, अंटार्कटिक महासागर, हिंद महासागर। इसके बारे में हम और भी डिटेल में अपने पाठ के प्रश्न उत्तर में पढ़ेंगे। तो बच्चा भी बोल रहा है कि बारिश का मौसम आ गया है, काले बादल छा गए हैं, बहुत ही जल्दी बहुत पानी बरसने वाला है और बादल अपने साथ मानो सात समुंदर को भर के लाएंगे। बादलों में सात समुंदर कैसे भर रहा है? आपने वाटर साइकिल यानी कि जल चक्र के बारे में तो पढ़ा ही होगा। सूरज की गर्मी से तालाब, नदी और समुंदर का पानी थोड़ा-थोड़ा करके सूखता रहता है। स्टीम यानी कि भाप बनकर वो आसमान की तरफ उठता है और जैसे ही आसमान में पहुंचता है वो बादल बनाता है। और जब बादल एक दूसरे से जुड़ते हैं, मिलते हैं, भारी बन जाते हैं, काले बन जाते हैं, तब वो बारिश के रूप में उसी पानी को दोबारा जमीन पर बरसा देते हैं। तो हुआ वही ना, समुंदर का पानी ही भाप बन के ऊपर उठा और बादलों में भर गया। इसीलिए बच्चा बोल रहा है कि जो बादल है वह सात समुंदर को अपने अंदर भर के लाया है। फिर बच्चा बोलता है, तुम भी रस का सागर भर लाओ। तुम मतलब भैया रस का सागर भर लाओ। यहाँ पे रस का मतलब किसी जूस से नहीं है, बल्कि भैया के फीलिंग, भैया के इमोशन से है कि भैया आप तो खुश ही नहीं हो रहे हो, आप भी अपने अंदर मस्ती करने की इच्छा को जगाओ। हमारे जो इमोशंस होते हैं, हमारा जो अपनी खुशी, अपने दुख को व्यक्त करने का भाव होता है, उसे हम हिंदी में रस बोलते हैं। जैसे अगर हम कोई हंसी की बात सुनते हैं तो उसे हम हास्य रस बोलते हैं। अगर हम वीरों की कोई कविता या स्टोरी पढ़ रहे हैं, उसमें हम बोलेंगे कि वीर रस है। वैसे ही इस कविता में बच्चा अपने भैया को मना रहा है, मोटिवेट कर रहा है कि आप भी अपने अंदर मस्ती करने की इच्छा को जगाओ। उसी को इस कविता में रस कहा गया है कि तुम भी रस का सागर भर लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। रस का सागर मतलब अपने बोरिंग मन को छोड़कर अपने मन में बहुत सारी मस्ती करने की इच्छा को भर लाओ। उसके बाद पानी सचमुच खूब पड़ेगा। सचमुच मतलब सच्चाई में। लंबी चौड़ी गली भरेगा। लंबी चौड़ी मतलब छोटी बड़ी हर तरह की गली को पानी भर देगा। गली मतलब पतली सड़क जिस पर दोनों तरफ से घर बने हो। जैसे हमारे घर गलियों के अंदर होते हैं और पानी जब भी बरसता है, पानी क्योंकि लिक्विड है, वो बहता है, जहाँ पे भी उसे जगह मिल जाती है वो वहीं पे घुस जाता है। रास्ते भर देता है, पतली पतली गलियां भर देता है, लंबी चौड़ी सड़क भर देता है। लाकर घर में नदी धरेगा। और अगर बारिश बहुत ज़्यादा होने लगे तो कभी-कभी बारिश का पानी हमारे घर के अंदर भी घुस जाता है और ऐसा लगता है मानो हमारे घर में ही एक नदी बन गया है। नदी धरेगा मतलब घर में नदी जैसा पानी भर जाना। ऐसे में तुम भी लहराओ। बच्चा भैया से बोलता है कि तुम भी मस्ती में नाचो मेरी तरह, भैया मेरे जल्दी आओ। उसके बाद बच्चा बोलता है गुल्लक भारी अपनी खोलो। गुल्लक मतलब पिगी बैंक जिसमें हम पैसे रखते हैं, और भैया की गुल्लक बहुत भारी है, मतलब उसमें बहुत पैसे हैं, तभी तो वह भारी है। बच्चा भैया से बोलता है कि तुम अपनी गुल्लक को खोलो, उसमें से पैसे निकालो, हल्की मेरी नहीं टटोलो। और मेरी जो गुल्लक है वो तो बहुत हल्की है, मतलब उसमें बिल्कुल भी पैसा नहीं है, तभी तो वो हल्की है, और इसीलिए मेरी गुल्लक को मत टटोलो। टटोलना मतलब कुछ ढूंढने के लिए उंगलियां या हाथ फेरना। भैया आप भी मेरी गुल्लक को हाथ मत लगाओ, बिल्कुल हल्की है, उसमें पैसे नहीं है, पैसे आप अपने गुल्लक में से निकालो। पैसे नए नए ही रोलो, और अपने गुल्लक में से नए नए कॉइन्स निकालो, नए नए पैसे निकालो और उन पैसों में से बाजार जाके रंग बिरंगी कागज लेकर आओ। फिर बाजार लपक तुम लाओ। फिर बाजार जाके, मार्केट जाके लपक के तुम कागज ले आओ। लपकना मतलब झट से, जल्दी से, क्विकली लेकर आओ। भैया मेरे जल्दी आओ। ले आओ कागज चमकीली, लाल हरा या नीली पीली, रंग बिरंगी खूब रंगीली। बच्चा बोलता है कि भैया तुम भी मेरे लिए चमकीली कागज़ लेकर आओ। चमकीली मतलब जो चमकती हो, शाइन करती हो, जिसमें चमक हो, जो लाल यानी कि रेड कलर की हो, हरा यानी कि ग्रीन कलर की हो, नीला यानी कि ब्लू, पीला यानी कि येलो कलर की हो। रंग बिरंगी खूब रंगीली हो। रंगीली मतलब कलरफुल, जिसमें बहुत सारे रंग हो, जो फेडेड ना हो, एकदम डार्क कलर के हो। उसके बाद कैंची चुटकी हाथ चलाओ। कैंची लेकर आओ, गम लेकर आओ, पेपर्स को फोल्ड करो, जल्दी जल्दी हाथ चलाओ। हाथ चलाओ मतलब जल्दी जल्दी काम करो, हमें बिल्कुल भी लेट नहीं करना। कैंची चुटकी हाथ चलाओ, भैया मेरे जल्दी आओ और जल्दी से नाव बनाओ। बच्चा कितना एक्साइटेड हो रहा है नाव बनाने के लिए। फिर आगे वो बोलता है कि छप छप कर कूड़े से अड़ती। छप छप कर मतलब जब पानी में हम चलते हैं या फिर कुछ गिरता है, पानी में कुछ आवाज़ें होती हैं, हमारे चलने की आवाज़ या फिर पानी में कुछ गिरने की आवाज़, उसे छप छप की आवाज़ बोलते हैं। तो जब हम पानी में नाव को तैराएंगे तब वो छप छप करके आवाज़ करेगी, कूड़े से अड़ेगी। कूड़े से मतलब कचड़े से, क्योंकि रास्ते पे कंकड़, मिट्टी, पत्थर, सूखे हुए पत्ते, बहुत सारी चीज़ें रास्ते पे पड़ी रहती हैं जो कूड़ा कचरा होती है। और जब हमारी नाव उन कूड़ों को धक्का मारती हुई आगे बढ़ेगी, उनसे अड़ती हुई आगे बढ़ेगी, अड़ना मतलब जिद करना, कूड़े कचड़े को धक्का मारते हुए हमारी नाव आगे बढ़ेगी तब बहुत मजा आएगा। बूंदों लहरों लड़ती बढ़ती। बूंदों मतलब बारिश हो रही है, बारिश की बूंदें गिर रही है, बारिश की बूंदें हमारी नाव के ऊपर भी गिर रही है। हमारी नाव को उन बूंदों से भी लड़ना है, कोशिश करनी है कि हमारी नाव भीग ना जाए। बूंदों से लड़ती हुई हमारी नाव आगे बढ़ेगी। बूंदों के साथ और किससे लड़ेगी? लहरों के साथ भी लड़ेगी। लहरें मतलब वेव्स जो पानी में आती है। जैसे आप देख रहे हैं इस सागर में लहरें आ रही हैं, वैसे ही बारिश के जमा हुए पानी में भी जब हवा थपकी मारती है तब उसमें भी लहरें उठती हैं और उसी लहरों के सहारे हमारी नाव आगे आगे तक बढ़ती चली जाती है। तो हमारी नाव भी बूंदों और लहरों से लड़ती हुई आगे बढ़ेगी। सबकी आंखों चढ़ती गढ़ती। हमारी नाव सबकी आंखों को पसंद आने वाली है। और इसीलिए भैया नाव तैरा मुझको हर्षाओ, नाव को तैरा के सेल करवा के मुझको हर्षाओ मतलब मुझे खुश करो। भैया मेरे जल्दी आओ। बच्चा कितना एक्साइटेड हो रहा है नाव बनाने के लिए, लेकिन भैया बाजार जाने में थोड़ा आलस करते हैं। भैया थोड़े लेजी हैं, आलसी हैं, इसीलिए भैया ने थोड़ा बहाना बनाया कि वह नाव नहीं बना सकते। बहाना बनाना मतलब किसी काम को ना करने के लिए इधर उधर की बातें बनाना। और बच्चा भैया से बोलता है, क्या कहते, मेरे क्या बस का? कि भैया तुम क्या बोलते हो कि तुम्हारा बस का क्या है? किसी चीज़ का बस में होने का मतलब कोई चीज़ किसी को करनी नहीं आती या फिर किसी का उस चीज़ पे कोई कंट्रोल नहीं, उसे कहा जाता है कि वो उसके बस का नहीं है। भैया भी बोलते हैं कि नाव बनाना मेरे बस का नहीं है। तो बच्चा पूछता है कि आप क्या कहते हो, ये आपका बस का नहीं है, तब फिर ये किसके बस का? अगर आपके बस का नहीं है, अगर भैया आप नहीं बना सकते हैं, तब यह किसके बस का काम है? तो फिर ये काम कौन कर सकता है? नाव कौन बना सकता है? आप तो सिर्फ बहाना बना रहे हैं, आप बहाना मत बनाइए। खोट सभी है बस आलस का। खोट का मतलब कमी, दोष, बुराई तो सिर्फ आपके आलस का है। इस बस का मतलब है ओनली, सिर्फ, सिर्फ आपके आलस का ही खोट है, सिर्फ आपके आलस की ही बुराई है, इसीलिए आप बाजार में नहीं जाना चाहते और बहाना लगा रहे हैं कि नाव बनाना मेरे बस का काम नहीं है। फिर बच्चा भैया को मोटिवेट करता है, उन्हें मनाने की कोशिश करता है कि भैया आलस छोड़ो, मतलब सुस्ती छोड़ो, सब कर पाओ, तभी तो आप सब काम कर पाएंगे। भैया मेरे जल्दी आओ। इस कविता को लिखने वाले हैं श्री हरि कृष्ण दास गुप्त। चलिए एक और बार फिर से हम नए शब्द और उनके अर्थ को जान लेते हैं। सबसे पहले घिरना मतलब घेरे में लेना। छा जाने का मतलब है फैल जाना। रस का सागर बरसाना मतलब उबाऊ मन को छोड़कर, बोरिंग मन को छोड़कर मन में बहुत सारी मस्ती भर लेना। गली का मतलब है पतली सड़क जिस पर दोनों तरफ से घर बने हुए हों, जैसे गलियों में हमारे घर होते हैं। उसके बाद है लहराना मतलब मस्ती में नाचना। गुल्लक मतलब पिगी बैंक, ऐसी एक चीज़ जिसमें हम पैसा रखते हैं। टटोलना मतलब उंगलियों से हाथ फेरना या फिर कुछ कहीं पे ढूंढना। उसके बाद है लपकना मतलब झटपट काम करना, जल्दी से काम करना। चमकीली चीज़ मतलब चमकने वाली, शाइनी शाइनी चीज़। अड़ना मतलब जिद करना। हर्षाना मतलब खुश होना। खोट मतलब दोष, कमी या फिर बुराई। आलस मतलब सुस्ती, लेजी होना। इसके बाद हम पढ़ेंगे इस पाठ के तुक वाले शब्द। बनाओ का बहुत सारा तुक वाला शब्द है, जैसे आओ, लाओ, जाओ, लहराओ, चलाओ, हर्षाओ, पाओ। आया का तुक वाला शब्द है छाया और लाया। पड़ेगा का तुक वाला शब्द है भरेगा, धरेगा। खोलो का तुक वाला शब्द टटोलो, रोलो।
चमकीली या फिर चमकीला का तुक वाला शब्द है नीला, पीला, रंगीला। और लड़ती का तुक वाला शब्द अड़ती, बढ़ती, चढ़ती, गढ़ती। और इसी के साथ हमने कविता का अर्थ और Part-1 यहीं पे खत्म किया है। इस पाठ के प्रश्न उत्तर का हल हम अगले पार्ट यानी कि Part-2 में करने वाले हैं, जिसके साथ हम इस पाठ से संबंधित व्याकरण के प्रश्नों को भी देखेंगे। अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न या फिर डाउट हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हम मिलेंगे बहुत ही जल्दी हमारे Part-2 के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद एवं आपका दिन शुभ हो। Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.